राम राम किसान भाइयों किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे सरसों के बारे में कि आप इस समय अक्टूबर के महीने में किस सरसों की बीज का चयन कर सकते हैं, किस कंपनी की वैरायटी का चयन कर सकते हैं जो सबसे अत्यधिक पैदावार और सबसे बेहतरीन रोग प्रतिरोधक क्षमता के साथ आपको ज़बरदस्त सबसे अत्यधिक उत्पादन दे सके। हम बात करेंगे आज सरसों के बारे में। सरसों किसान भाइयों 45 से छियालीस जो पायनियर कंपनी की आती है हाइब्रिड सरसों, एक नंबर की सरसों होती है और इसकी पैदावार भी बहुत अच्छी होती है। किसान भाइयों, वीडियो में जानकारी आगे बढ़ने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब एक बार ज़रूर कर दीजिए। किसान भाइयों, सरसों की बात कर रहे थे कि पायनियर पायनियर की सरसों पैंतालीस या छियालीस, पैंतालीस या छियालीस किसान भाइयों, रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत अच्छी होती है इसकी, पैदावार भी इसकी बहुत ही ज़बरदस्त होती है किसान भाइयों। इसका जो दाना होता है मोटा होता है और इसमें जो तेल की प्रतिशत मात्रा होती है लगभग 45 प्रतिशत तेल की मात्रा पाई जाती है। यानी कि अन्य सरसों की अपेक्षा यदि देखा जाए तो इसमें 45 प्रतिशत तेल की मात्रा यानी सबसे अधिक मात्रा तेल की पाई जाती है। सरसों की बुआई आप अक्टूबर महीने में कर सकते हैं। 45 या छियालीस की बुआई आप अक्टूबर महीने में ये कर सकते हैं और ये 125 से 130 दिन में पककर तैयार हो जाती है। इसकी जो समय अवधि है 125 से 130 दिन है किसान भाइयों। इसकी बीज दर जो मात्रा होती है वह दो से ढाई किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आप अपने खेत में इसको बो सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं किसान भाइयों सिंचाई की, तो लगभग सरसों में दो सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है, एक बीस इक्कीस दिन पर और दूसरी सिंचाई आप इसको 45 से 50 दिन पर कर सकते हैं। आवश्यकता हो तो तीसरी सिंचाई करें, अन्यथा तीसरी सिंचाई की आवश्यकता बहुत ही कम होती है। जब फलियां बनने लगती हैं तब आप इसकी तीसरी सिंचाई कर सकते हैं। किसान भाइयों, बात करते हैं पैदावार की कि 45 या छियालीस सरसों की पैदावार कितनी है। तो किसान भाइयों, 45 या छियालीस की पैदावार 14 से 16 कुंटल प्रति एकड़ के हिसाब से इसका उत्पादन किया जा सकता है। ये उत्पादन अनुमानता है कि लगभग 14 से 16 कुंटल प्रति एकड़ के हिसाब से आप यदि समय समय पर सरसों को खाद, पानी व उसकी देख रेख करते हैं तो आप समय समय पर इसकी देख रेख अच्छी से करते हैं तो आप चौदह से सोलह कुंटल प्रति एकड़ के हिसाब से आप इसका उत्पादन बड़ी आराम से ले सकते हैं। किसान भाइयों, सरसों की फसल में आपको दो चीज़ों का ध्यान विशेष रूप से रखना है कि सरसों की जब आप पहली सिंचाई करें तो इसमें सल्फ़र, यूरिया के साथ सल्फ़र का प्रयोग ज़रूर करें और बुआई करते समय इसमें पोटास का प्रयोग ज़रूर करें, क्योंकि पोटास के प्रयोग से इसके दाने मोटे व चमकदार आते हैं और सल्फ़र के प्रयोग से इसके दाने चमकदार, पत्तियाँ हरी भरी, फफूंद रहित होती हैं। किसान भाइयों, अब बात कर लेते हैं कि इसके अलावा यदि और अन्य कोई वैरायटी है तो वो प्रो एग्रो की बावन बाईस वैरायटी आती है, जो पहले बायर की आती थी, अब प्रो एग्रो की थी और प्रो एग्रो से अब उस पर पैकेट के ऊपर क्रिस्टल लिखा होता है बावन बाईस सरसों। किसान भाइयों, बावन बाईस सरसों आप इसका चयन कर सकते हैं। इसकी पैदावार बहुत अच्छी होती है। इसके कल्लों की जो पौधे में कल्लों की संख्या है बहुत अत्यधिक होती है। इसकी बीज दर मात्रा डेढ़ से दो किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आप इसकी बुआई कर सकते हैं और इसकी उत्पादन क्षमता लगभग तेरह से चौदह क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से होती है। किसान भाइयों, ये इसका जो अवधि है तैयार होने की, ये करीबन 130 से 135 दिन में पककर हार्वेस्टिंग के लिए, कटाई के लिए तैयार हो जाती है। किसान भाइयों, यदि वीडियो अच्छी लगी हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। जय जवान।